JDJ Astrology यानी जीवन दर्पण ज्योतिष के सभी दर्शकों को पंडित Diwwakar Vashisht का नमस्कार। दोस्तों, इस समय हमारे इस चैनल पर वैदिक ज्योतिष को सिखाने को लेकर के हम वीडियोस दे रहे हैं और ये जो वीडियो है ये दूसरा वीडियो है, दूसरा भाग है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको राशियों से परिचय कराया कि राशियां कितने प्रकार की होती हैं और उनका क्रम क्या है, उनकी कैसी पहचान की जाती है। साथ में ही हमने ये भी बताया था कि किस राशि में कौन-कौन से नक्षत्र आते हैं और हमने ये भी बताया था कि कौन सा जो नाम है, नाम का अक्षर है, उससे किस व्यक्ति की कौन सी राशि बनेगी। ये हमने इससे पहले वाली वीडियो में बता चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाकर के उस वीडियो को देख लीजिए। और इस वीडियो में हम बात करेंगे बारह राशियां जो हैं उन राशियों में कौन-कौन से नक्षत्र आते हैं और उनके चरण कौन-कौन से हैं, उन नक्षत्रों के चरण कौन से हैं और जो नाम का पहला अक्षर होता है वो किस नक्षत्र के अंतर्गत आता है और किस नक्षत्र के कौन से चरण में आता है। क्योंकि देखिए, हमारे जीवन में जो भी घटना घटती है वो महादशा के अनुसार घटती है। जब किसी ग्रह की कोई दशा आती है, वो ग्रह अच्छा हो या बुरा हो, उसी के अनुसार हमारे जीवन में अच्छा बुरा फल हमें प्राप्त होता है। तो वह जो नक्षत्र होता है उस नक्षत्र का जो चरण होता है उसी हिसाब से हम पर दशा लागू होती है। तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे, क्योंकि सबसे पहले हम अगर बेसिक बेसिक बातें नहीं जानेंगे जन्म कुंडली को लेकर तो हम कुंडली के अध्ययन को ढंग से नहीं कर पाएंगे, यानी हम कुंडली अच्छे से नहीं देख पाएंगे। इसलिए पहले हमें ये बेसिक बातें जानना बेहद जरूरी है। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, यहां पर आप देख रहे हैं ये क्रम लिखा हुआ है। क्रम का मतलब है कि पहले से लेकर के और बारह राशियां जो क्रम से आती हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा ये क्रम है और पहली जो राशि आती है वो मेष राशि होती है। सबसे पहली राशि मेष राशि है और मेष राशि के अंतर्गत जो नक्षत्र आते हैं वो आते हैं अश्विनी, भरणी और कृतिका। दोस्तों, यहां हम आपको बता दें कि जो एक राशि होती है उस राशि में तीन नक्षत्र आते हैं और प्रत्येक जो नक्षत्र होता है उस नक्षत्र का चार चरण होता है, यानी कि एक नक्षत्र के चार चरण होते हैं। यानी कि एक नक्षत्र को चार जगह बांट दिया जाए तो ऐसे उनके चार चरण होते हैं, चार स्टेप होते हैं। और एक राशि के अंदर जो है तीन नक्षत्र आते हैं और उनके जो चरण आते हैं वो आते हैं जो है सवा दो नक्षत्र, सवा दो नक्षत्र आते हैं, यानी कि पहला पूरा नक्षत्र आएगा, दूसरा पूरा नक्षत्र आएगा और तीसरे नक्षत्र का एक चरण आएगा, यानी कि एक राशि में नौ चरण आते हैं नक्षत्रों के। तो जैसे मेष राशि है तो मेष राशि में से शुरुआत हुई तो पहला जो नक्षत्र है अश्विनी है, तो मेष राशि से शुरुआत हुई और अश्विनी नक्षत्र से शुरुआत हुई तो अश्विनी के चार चरण आ गए इसके अंदर। और फिर दूसरा जो नक्षत्र है वो भरणी है, तो भरणी नक्षत्र के भी चार चरण आ गए इसके अंदर। और फिर कृतिका जो तीसरा नक्षत्र है कृतिका, उस कृतिका का एक चरण आया। ये लिखा हुआ भी है आपकी जानकारी के लिए, एक बार फिर से सुन लीजिए। मेष राशि में तीन नक्षत्र आए और उन तीन नक्षत्रों के नौ चरण आए, तो एक नक्षत्र चार चरण का होता है, इसलिए मेष राशि की शुरुआत अश्विनी नक्षत्र से हुई और इसलिए इसमें अश्विनी के चारों चरण आ गए, भरणी के चारों चरण आ गए और कृतिका का एक चरण आ गया। ठीक है, अब इसमें बात करें कि इनमें नाम कौन-कौन से आएंगे। किस, हमने जैसे बताया था पिछली वीडियो में कि जो मेष राशि है उसमें जो नाम आते हैं वो आते हैं चू, चे, चो, ला, ली, लू, ले, लो, आ, ये नाम के अक्षर आते हैं। इन किसी का नाम अगर इन अक्षरों से शुरू होता है तो उसकी मेष राशि बनती है। अब बात यहां पर यह आती है कि वह नाम का जो प्रथम अक्षर है वो किस नक्षत्र से आया और किस चरण से आया। तो आप यहां देखिए, ये अक्षर लिखा हुआ है, अक्षर का मतलब है नाम का प्रथम अक्षर, और ये नक्षत्र लिखे हुए हैं यहां पर, ठीक है, यहां पर राशि। तो जो अश्विनी नक्षत्र के चार चरण हैं तो वो है चू, चे, चो और ला। यानी कि किसी का नाम शुरू होता है चू से तो अश्विनी नक्षत्र में होगा और पहला चरण होगा। चे से शुरू होता है सो अश्विनी नक्षत्र होगा, दूसरा चरण हो, होगा। चो से किसी का नाम शुरू होता है जैसे चोला या कुछ भी या चौधरी, तो समझ लीजिए कि अश्विनी नक्षत्र होगा, तीसरा चरण होगा। और किसी का नाम ला से शुरू हो रहा है तो समझ लीजिए कि उसका जो है अश्विनी नक्षत्र होगा और चौथा चरण होगा। इसी प्रकार से किसी का नाम शुरू होता है ली से, जैसे लीलावती, तो भरणी नक्षत्र होगा, मेष राशि में नाम आएगा, भरणी नक्षत्र होगा और पहला चरण होगा। इसी प्रकार से लू से किसी का नाम शुरू होता है लूसी, तो समझ लीजिए भरणी नक्षत्र और दूसरा चरण। ले से शुरू होता है जैसे कि लैला, तो समझ लीजिए भरणी नक्षत्र और तीसरा चरण। और लो से शुरू होता है, ठीक है ना, तो समझ लीजिए कि भरणी नक्षत्र और चौथा चरण। और फिर कृतिका नक्षत्र आएगा जिसमें एक अक्षर आएगा आ, यानी किसी का नाम अगर आ से शुरू होता है, जैसे कि अरविंद, ठीक है ना, या आकाश, तो आप समझ लीजिए कि उसका मेष राशि है, उसकी कृतिका नक्षत्र है और एक ही चरण आएगा कृतिका का, तो प्रथम चरण में ही उसका जन्म हो गया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम इसको समझ सकते हैं। इसी क्रम में आप आगे देखिए, दूसरी जो राशि है वह वृषभ राशि है और वृषभ राशि में जो नक्षत्र आते हैं वो आते हैं कृतिका, रोहिणी और मृगशिरा। अब कृतिका देखिए मेष में भी आया और कृतिका देखिए वृषभ में भी आया। क्यों आया? क्योंकि हर नक्षत्र के चार चरण होते हैं, तो यहां पर केवल कृतिका का पहला चरण ही मेष में गया, बाकी तीन चरण बचे तो वृषभ में आ गए, ठीक है। तो कृतिका के तीन, रोहिणी के चार, मृगशिरा के दो। इसमें कौन कौन से नाम आएंगे? कृतिका में तीन नाम आएंगे। किसी का नाम ई से शुरू होता है, किसी का ऊ से या किसी का ए से। तो ये नाम जो शुरू होते हैं वो कृतिका में जाएंगे क्रमबद्ध, जैसे कि ईशान तो कृतिका का पहला, उत्तम तो कृतिका का दूसरा, और ऐश्वर्या तो कृतिका का तीसरा। और रोहिणी के चार चरण आएंगे। किसी का नाम शुरू होता है इसमें ओ से, जैसे कि ओमवीर, या बा से शुरू होता है जैसे कि बबीता या बीना, ठीक है ना, या आपका जो है बा से शुरू होता है, बी से शुरू होता है, तो ये चारों चरण इसके अंदर चले जाएंगे। इसी प्रकार से आ, फिर आएंगे पुनर्वास, सॉरी माफ कीजिएगा, इसमें आएंगे फिर मृगशिरा। मृगशिरा के दो चरण आएंगे, किसी का नाम बे से शुरू होता है बेबी, और बो से शुरू होता है यानी कि बॉबी, तो ये दो चरण इसमें ऐसे आ जाएंगे। फिर मिथुन राशि आएगी तीसरी, और मिथुन राशि में जो मृगशिरा के दो मृगशिरा के दो बच्चे थे यहाँ पर वृषभ में, वो मिथुन राशि में मृगशिरा के दो यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है ना। और उसमें दो नाम आ जाएंगे, का और की। अगर किसी का नाम का से शुरू होता है तो मृगशिरा का तीसरा चरण, क्योंकि दो चरण यहां पूरे हो गए तो तीसरा चरण और चौथा चरण यहां आ गया, यानी कि दो चरण यहां पर पहुंचे। तो समझ लीजिएगा, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। मृगशिरा के दो यहां आए तो दो यहां आए, टोटल चार चरण होते हैं, तो ये दो चरण निकल गए, तो तीसरा और चौथा चरण यहां आया, यानी कि दो चरण बचे। तो तीसरा जो चरण होगा मृगशिरा का वो मिथुन में जाएगा, और का से किसी का नाम शुरू होता है तो आप ऐसे मानकर चलिए, अगर किसी का नाम का से शुरू होता है तो उसकी मिथुन राशि होगी और मृगशिरा का तीसरा चरण होगा। किसी का नाम की से शुरू होता है जैसे किशोर, तो मिथुन राशि होगी और मृगशिरा का चौथा चरण होगा। इसी तरह से किसी का नाम कु से शुरू होता है या किसी का नाम घा से शुरू होता है घनश्याम, किसी का डा से शुरू होता है, अणा, माफ कीजिएगा डा से नहीं अणा से, या किसी का नाम छा से शुरू होता है तो फिर उसकी मिथुन राशि रहेगी और आद्रा में आद्रा नक्षत्र होगा क्रम से। किसी का नाम शुरू होता है के से, को से और हा से, ठीक है ना, तो मिथुन राशि पुनर्वासु नक्षत्र के तीन चरण होंगे। इसी में पुनर्वासु का एक चरण बचा जो कि कर्क राशि में आ जाएगा। किसी का नाम अगर ही से शुरू होता है, जैसे हिमांशु, तो उसका जो है कर्क राशि बनेगी, मिथुन सॉरी कर्क राशि बनेगी, और पुनर्वासु नक्षत्र का एक चरण जो बचा वो यहां आ जाएगा, यानी कि चौथा चरण रहेगा पुनर्वासु का यहां, क्योंकि तीन यहां निकल गए, एक यहां आ गया। फिर पुष्य, जो पुष्य नक्षत्र है, ठीक है ना, पुष्य नक्षत्र के चार चरण आएंगे कर्क राशि में ही। अगर किसी का नाम शुरू हो रहा है हु से, हे से, हो से और डा से, ठीक है ना, तो ये पुष्य में चला जाएगा। फिर आश्लेषा के चारों चरण आ जाएंगे इसमें। किसी का नाम डी से, डू से, डे से और डो से शुरू हो रहा है, सो उसकी आश्लेषा नक्षत्र है और ये चार चरण क्रम से हैं, डी से पहला, डू से दूसरा, डे से तीसरा चरण और डो से चौथा चरण आश्लेषा का, ठीक है ना। ये वह जरूरी होते हैं क्योंकि ये आश्लेषा जो नक्षत्र है, ये नक्षत्र जो है मूलों का माना जाता है, ये जो मघा नक्षत्र है ये मूलों का माना जाता है। तो इनमें जो चरण होते हैं ये मायने रखते हैं, क्योंकि किस चरण में जन्म हुआ है तो मूल उसके कैसे होंगे, राजमूल होंगे या भारी मूल होंगे, पिता को भारी, माता को भारी या स्वयं बच्चे को भारी रहेंगे, ये जानने के लिए चरण का जानना बेहद जरूरी है। फिर सिंह राशि आती है। सिंह राशि में मघा से शुरुआत होती है, तो मघा के चारों चरण आ जाते हैं इसके अंतर्गत, ठीक है। और फिर पूर्वा फाल्गुनी के चारों चरण आ जाते हैं और उत्तरा फाल्गुनी का इसमें एक ही चरण आता है। यदि किसी का नाम माँ से, मी से, मुंह से और मे से शुरू होता है तो मघा नक्षत्र में आएगा। मो से, टा से, टी से, टू से शुरू होता है तो पूर्वा फाल्गुनी आएगा और टे से शुरू होता है तो उत्तरा फाल्गुनी आएगा। इसी तरह कन्या राशि के अंतर तीन नक्षत्र आते हैं और नौ चरण आते हैं इनके, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त और चित्रा। उत्तरा फाल्गुनी के तीन, हस्त के चारों चरण और चित्रा के दो चरण, ठीक है। तो अगर किसी का नाम हो से शुरू हो रहा है, किसी का नाम पा से शुरू हो रहा है या पी से शुरू हो रहा है तो उत्तरा फाल्गुनी के तीन चरण आएंगे। किसी का नाम पू से शुरू हो रहा है, सा से शुरू हो रहा है, षटकोण वाले से, अणा से शुरू हो रहा है या डा से शुरू हो रहा है तो यहां पर उसकी जो है हस्त नक्षत्र आएगा, ठीक है, ये ढक्कन वाला ढा है। और उसके बाद में किसी का नाम अगर पे से या पो से शुरू हो रहा है तो चित्रा के दो चरण आएंगे यहां पर, ठीक है। चित्रा के फिर बाकी के बचे तीसरे और चौथे चरण यहां चले जाएंगे तुला में। तो तुला में अगर तुला राशि में जो नक्षत्र आएंगे वो चित्रा है जिसके दो चरण हैं, स्वाति के चारों चरण और विशाखा के तीन चरण आएंगे। किसी का नाम रा से और री से शुरू होता है तो उसका चित्रा नक्षत्र में दो चरण में जन्म हुआ है। रा से शुरू होता है तो तीसरा चरण और री से शुरू होता है चौथा चरण। और अगर स्वाति नक्षत्र में किसी का जन्म हुआ है तो रू से, रे से, रो से और ता से क्रम से आएंगे। इसी प्रकार किसी का नाम शुरू होता है ती से, तू से और ते से, तो विशाखा के तीन चरण यहां पर आएंगे। इसी प्रकार से वृश्चिक, यहां विशाखा के तीन आ गए, एक चौथा चरण बचा विशाखा का, जो कि यहां पर चौथा चरण आ गया। ये एक इसलिए लिखा गया है कि एक ही चरण बचा, इसलिए एक लिखा गया है। बाकी आपको ध्यान ये रखना है कि तीन चरण यहां हुए तो एक यहां, तो चौथा चरण ही है। तो वृश्चिक में पहला चरण आया, वृश्चिक में विशाखा का लास्ट चरण आया जो कि चौथा चरण है। अगर तो से शुरू होता है किसी का नाम, तो से, ठीक है ना, तोप सिंह, तो समझ लीजिए कि विशाखा का चौथा चरण है। और अनुराधा के चारों आ गए और ज्येष्ठा के भी चारों आ गए। यदि किसी का नाम शुरू होता है ना से, नी से, नू से, ने से, तो अनुराधा के चार चरण। और शुरू होता है नो से, या से, ई से, यू से, ठीक है ना, तो ज्येष्ठा के चारों चरण। फिर धनु में मूल के चारों चरण आ गए, पूर्वाषाढ़ा के चारों आ गए और उत्तराषाढ़ा के का पहला चरण आया इसमें। यदि किसी का नाम शुरू होता है ये, यो, भा और भी, तो मूल नक्षत्र के अंतर्गत आएगा। शुरू अगर किसी का नाम शुरू होता है भू से, धा से, फा से और अणा से, तो फिर उत्तरा उत्तराषाढ़ा आएगा। और किसी का शुरू होता है भे से, तो उत्तराषाढ़ा का एक चरण आएगा। और उत्तराषाढ़ा के जो तीन चरण बचेंगे, दूसरा, तीसरा, चौथा चरण, वो मकर में चले जाएंगे। और उत्तराषाढ़ा के तीनों चरण जो बचे, दूसरे, तीसरे और चौथे, तो तीसरे चरण में आएगा भो से किसी का नाम शुरू हो रहा है तो उत्तराषाढ़ा का दूसरा चरण, जा से शुरू हो रहा है तो उत्तराषाढ़ा का तीसरा चरण, और जी से शुरू हो रहा है तो उत्तराषाढ़ा का चौथा चरण। फिर श्रवण नक्षत्र के चारों आगे मकर में, तो अगर किसी का नाम खी से शुरू हो रहा है, खू से, खे से और खो से शुरू हो रहा है तो श्रवण में श्रवण में आएंगे। और किसी का नाम यदि शुरू हो रहा है गु से, ठीक है ना, किसी का नाम, सॉरी माफ कीजिएगा, गु से नहीं, अगर किसी का नाम शुरू हो रहा है गा से, गा से और गी से अगर किसी का नाम शुरू हुआ है, जैसे गगन, जैसे कि गीता, तो धनिष्ठा के दो चरण यहां पर आएंगे, शुरुआत के पहला और दूसरा चरण। इसी प्रकार से कुंभ राशि में धनिष्ठा के बाकी बचे हुए चरण चले जाएंगे, तीसरे और चौथे दो चरण चले जाएंगे इसमें। अगर किसी का नाम गु से और गे से शुरू हो रहा है, जैसे कि गुंजन और गे से, जैसे कि कोई भी नाम गे से जो रहेगा, ठीक है ना, तो वो धनिष्ठा के दो चरण होंगे, तीसरे और चौथे। फिर शतभिषा में चार चले जाएंगे। अगर किसी का नाम शुरू हो रहा है, यहां पर देखिए किसी का नाम शुरू हो रहा है गो से, सा से, जैसे कि गोपाल, सा से जैसे कि आ, सा से जैसे ले, आप, आप ले लीजिए कि जो है समीर, ठीक है ना, और सी से सीता, सु से सूरज, अगर ये नाम शुरू हो रहे हैं किसी के तो शतभिषा में चले जाएंगे। और अगर किसी का नाम से से शुरू होता है, जैसे कि शैलेंद्र, सो से शुरू होता है किसी का जैसे शोभित, या दा से शुरू होता है किसी का, ठीक है ना, जैसे कि दामिनी, ठीक है ना, तो वो पूर्वा भाद्रपद के तीन चरण में जाएगा और कुंभ राशि होगी। यहीं पर पूर्व भाद्रपद के तीन चरण यहां चले गए और एक चरण बचा चौथा, तो वह मीन राशि में चला जाएगा। पूर्व भाद्रपद का एक चरण जाएगा मीन राशि में, लास्ट वाला। अगर किसी का नाम दो से शुरू हो रहा है, जैसे कि दोजी, दोजी राम, ठीक है ना, तो उसका जाएगा मीन राशि में। और किसी का वो आ, माफ कीजिएगा, दो नहीं, दो भी कह सकते हैं और दी भी कह सकते हैं, लेकिन यहां अगर हम पूर्व भाद्रपद की बात करें तो नाम का जो अक्षर आएगा वो आएगा दी। अगर किसी का नाम दी से शुरू हो रहा है स्पेशली, ठीक है ना, तो जिसका नाम दी से शुरू हो रहा है उसका पूर्व भाद्रपद का चौथा चरण आएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा, थोड़ी सी गलती हो गई। स्पेशली दी शब्द अगर किसी के लिए आता है, जैसे कि दीपक, तो पूर्व भाद्रपद का प्रथम चरण, पूर्व पूर्व भाद्रपद का चौथा चरण बचेगा यहां पर। उसी प्रकार से उत्तरा भाद्रपद के चार चरण आएंगे। यदि किसी का नाम शुरू होता है दू से, अब देखिए यहां दुष्यंत, था से थान सिंह, झा से जैसे कि झा से झरना होता है वैसे, ठीक है ना, और इससे कोई नाम शुरू होता नहीं, ये वो अणा खाली से बोलते हैं वो वाला शब्द है ये, ठीक है ना, तो ये जो है उत्तरा भाद्रपद में जाते हैं। फिर रेवती आता है, तो अगर किसी का नाम दे से शुरू होता है, जैसे देवेश, दो से शुरू होता है जैसे दौजी राम, चा से जैसे चंचल, और ची से जैसे कि चितरंजन, ठीक है ना, तो इस प्रकार से जो नाम शुरू होंगे वो रेवती में चले जाएंगे। तो जो नाम का प्रथम अक्षर है उस नक्षत्र, उस चर, नाम का जो प्रथम अक्षर है उस अक्षर से हमें ये जानकारी मिल जाती है कि वह किस नक्षत्र का अक्षर है और उसके किस चरण का है और वह किस राशि में आता है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नक्षत्रों को समझ लिया तो कुंडली के फलादेश को जब आप करेंगे ना तो सटीक जाएगा एकदम से, क्योंकि नक्षत्रों का बहुत बड़ा खेल है वैदिक ज्योतिष के अंदर। तो वैदिक की तैयारी के लिए सबसे पहले हमें ये नींव जो है ये मजबूत करनी पड़ती है। तो थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा अच्छी तरीके से इस चार्ट को।
ठीक है ना। तो जब आप इसको समझ लेंगे, अच्छी तरीके से इसकी तैयारी कर लेंगे, तो फिर आगे आपको ज्योतिष करने में, समझने में बहुत आसानी हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसी से ही महादशाएं निकलती हैं, इसी से ही हमें मूलों का, मूलों के बारे में पता चलता है, इसी से हमें जो है आ, मूल के साथ गंड भी होते हैं, गंड मूल बोलते हैं, वो पता चलता है। इसी के साथ हमें पता चलता है कि जो है आ, पंचक इत्यादि के बारे में भी इन्हीं नक्षत्रों से ही पता चलता है। नक्षत्रों के बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये चार्ट जो आपके सामने है, ठीक है ना। तो इसको आप थोड़ा समझ लीजिएगा। थोड़ी सी बताने में हल्की फुल्की थोड़ी बहुत बीच बीच में मिस्टेक हल्की वो हो गई है, लेकिन मैंने मैं फिर भी मैंने आपको समझाया अच्छे तरीके से। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, वीडियो देखते रहिए, एक से बढ़कर एक वीडियो आपको मिलता चला जाएगा ज्योतिष सीखने को लेकर। कोई डाउट अगर आपके हैं तो आप क्लियर कर सकते हैं, आप कमेंट करिए। उसके बाद में मैं एक ग्रुप भी तैयार करूंगा, व्हाट्सएप पे एक ग्रुप बनाऊंगा जिसमें आप जुड़ सकते हैं उस ग्रुप में हमारे साथ, और जो डाउट आपके रहेंगे ज्योतिष सीखने को लेकर वो उसमें क्लियर होंगे, ठीक है ना। ये सुविधा भी हम आपको देंगे निःशुल्क तरीके से। जो भी जो भी डाउट्स रहेंगे आपके वो उस व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर क्लियर हुआ करेंगे, ठीक है ना। तो एक ग्रुप भी बनाएंगे हम, आप जुड़िए हमारे साथ और देखिए वीडियोस को। कोई शंका है तो आप बात करिए, कमेंट करिए, लिखिए, समाधान अवश्य होगा उस चीज को लेकर के, ठीक है ना। स्वयं से जानिए अपनी जन्म कुंडली। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर करना इस वीडियो को, ताकि और भी लोग जो सीखना चाहते हैं वो जुड़ सकें हमारे साथ में, ठीक है ना। और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और ऑल नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन दबाइएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, ठीक है, टाइम टू टाइम। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए विदा लेते हैं, नमस्कार।